सब्सक्राइब करिए Shree Homoeo यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए।
Hello friends, myself doctor Satya और Shree Homoeo के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जैसा कि सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं और कई लोगों को इस मौसम में कब्ज की समस्या बहुत ज़्यादा रहने लगती है, क्योंकि ये मौसम काफ़ी ड्राइनेस लेकर आता है और बहुत सारे लोग कब्ज की वजह से या मल द्वार में कट लग जाने की वजह से काफ़ी ज़्यादा दर्द और चुभन महसूस करते हैं। तो इस कंडीशन से यदि आप सफ़र कर रहे हैं तो मैं आपको बहुत अच्छे से टिप्स देने जा रही हूँ कि आप सिर्फ चार चीज़ों का इस्तेमाल करके घर में रखी हुई चीज़ों से अपनी इस समस्या से निजात पा सकते हैं और पूरी सर्दियां आप लोग आराम से इस बीमारी से मुक्ति पाकर जी सकते हैं। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक Treatment पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
दोस्तों, सर्दियों में अक्सर हम लोग कब्ज की समस्या से परेशान हो जाते हैं। कब्ज यानी कि पेट ना साफ होना, और कई बार पेट ना साफ होने की वजह से हम लोग बहुत ज़्यादा जोर लगाते हैं और बहुत कड़ा, बहुत ही ज़्यादा हार्ड मल आने की वजह से आपको उस एरिया में कट लग जाते हैं, जहाँ पे घाव भी बन सकता है और कई बार ये बहुत दर्द भरे भी होते हैं। तो इस समस्या से निजात पाने के लिए अगर आप सिर्फ चार चीज़ों का इस्तेमाल कर लेंगे तो आपको इस समस्या से, इस दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। सबसे पहली चीज़ है एलोवेरा। एलोवेरा या घृत कुमारी जिसे हम बोलते हैं, और ये आप अपने घर में लगा सकते हैं। इसका प्लांट बहुत अच्छे से आपके घर में लग जाता है, किसी भी गमले में आप लोग लगा लीजिए, और कई लोगों के घर में तो ऑलरेडी होगा। तो एलोवेरा का ताज़ा जूस आप बना सकते हैं। इसके लिए क्या करना है आपको, एलोवेरा का काट लें और उसका पल्प निकालिए। ताज़ा जूस बहुत अच्छा रहेगा आपकी सेहत के लिए, और यदि आपके यहाँ नहीं है तो आप लोग मार्केट से भी एलोवेरा जूस परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोग अगर आपके घर में एलोवेरा का प्लांट नहीं है तो आप लोग मार्केट से भी एलोवेरा का जूस परचेज कर सकते हैं। इसको आप रोज़ाना यदि सेवन करते हैं तो जिन भी लोगों का पेट नहीं साफ होता है उनका पेट आसानी से साफ होने लगेगा। और इसके साथ साथ अगर आपको वहाँ पर मस्से हो गए हैं, आपको बहुत ज़्यादा उभरी हुई स्किन दिखती है, उसमें खुजली होती है, जलन रहता है, दर्द रहता, तो एलोवेरा आप लोग एक्सटर्नली उस पर लगा भी सकते हैं, क्योंकि एलोवेरा आप पर लगाने में भी बहुत ज़्यादा आराम देता है। नेक्स्ट आपकी रेमेडी क्या है, नेक्स्ट आप इस्तेमाल करिए रोज़ाना अजवाइन और काले नमक का। अजवाइन जो होती है, जो हमें बदहजमी रहती है, जो पेट में अफरा जैसा चढ़ जाता है, ऐसा लगता है खाना रखा हुआ है, और ये कब्ज को भी दूर करती है नेचुरल तरीके से। तो अजवाइन और काले नमक का ज़रूर से सेवन करें। किस प्रकार से कर सकते हैं आप, जो भी फल सब्जी सलाद खा रहे हैं उसमें आप ऐड कर सकते हैं ऊपर से, या आप अजवाइन का पानी बना सकते हैं। क्या करना है, बस आप एक एक ग्लास पानी ले लीजिए, किसी भी पैन में ले लीजिए और उसमें आपको एक छोटा चम्मच अजवाइन डालना और अच्छे से उबाल आने तक उसको बॉईल कर लेना है। फिर उसके बाद उसको नॉर्मल पीने लायक गुनगुना करिए और उसे रोज़ाना आप एक ग्लास पियेंगे तो ये भी आपके पेट साफ करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और ये आपके घर में आसानी से मिल भी जाएगा। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट आप रोज़ाना खाने में पपीते का सेवन करिए। पपीता बहुत बढ़िया वर्क करता है लीवर पे। अक्सर जिन लोगों को कब्ज की समस्या रहती है उनका लीवर ठीक से काम नहीं कर रहा होता है। लीवर प्रॉपर काम ना करने से आपको ऐसा लगता है खाना पच नहीं रहा है, भूख नहीं लग रही है, तो यहाँ ये पपीता जो है लीवर को हेल्दी बनाता है। और आप रोज़ाना यदि फल के रूप में पपीते का सेवन करेंगे, हमें रोज़ाना कोई ना कोई फल खाना चाहिए, लेकिन जिन्हें कब्ज है वो यदि पपीते का सेवन करेंगे तो इनके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। रोज़ाना आप सुबह नाश्ते के साथ या नाश्ते से एक घंटे पहले पपीते ले सकते हैं, या आप दोपहर में खाना खा रहे हैं उसके एक घंटे पहले पपीते का सेवन कर सकते हैं। तो जो टाइम आपको सुटेबल लगे, अगर मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के बाद आप लेना चाह रहे हैं तो ले लीजिएगा पपीता, और नहीं तो रोज़ आप दोपहर में खाना खाने के एक घंटे पहले पपीते का सेवन करें। ये आपके लीवर को भी हेल्दी करेगा और पेट साफ करने के लिए इसमें पर्याप्त मात्रा में फाइबर भी होता है। नेक्स्ट आपकी टिप है अंजीर। अंजीर के अंदर इतने सारे फाइबर होते हैं, इतने सारे फाइबर होते हैं, किसी को भी कब्ज हो अंजीर ज़रूर से खाए। अंजीर आपका पेट आराम से साफ करवाएगा। और अगर आपको बहुत ज़्यादा ऐसा लगता हो कि मुझे पेट में बहुत ज़्यादा बहुत भारी सा लगता है और एक्सटर्नल पार्ट में एनस के रास्ते में बहुत ज़्यादा सूजन वगैरह हो जा रही है, तो अंजीर ऐसी कंडीशन में बहुत फ़ायदा करता है। अंजीर को कैसे इस्तेमाल करना, अंजीर जब आप मार्केट से खरीदते हैं तो आपको ड्राई फॉर्म में सूखा हुआ मिलता है, पर जब आप इसे खाएंगे तो इसे आपको भिगा कर खाना होता है। तो आपको एक छोटी कटोरी में आप पानी ले लीजिए, लगभग आपका आधा ग्लास पानी रहे या छोटा ग्लास है तो एक छोटा ग्लास पानी रहे। इसमें आप चार अंजीर डिप कर दीजिए, सोखने के लिए रख दीजिए। इसे आप रात को करें ताकि अच्छे से अंजीर भीग जाए। इसके बाद आप सुबह जब उठेंगे तो पानी को भी पीना है और अंजीर को भी चबा चबा के खा लेना है। ये अंजीर इतने ज़्यादा फाइबर से भरे होते, इतने फाइबर से भरे होते कि आपको आराम से प्रेशर बन जाएगा और स्टूल भी सॉफ्ट हो जाएगा, आराम से पास हो जाएगा, आपको किसी प्रकार का कोई दर्द नहीं होगा। चलिए अब जिन लोगों को मस्से हो जाते हैं और वहाँ पे सूजन हो जाते हैं उनको क्या करना है, उनको जो एलोवेरा आप पी रहे हैं उसी एलोवेरा जेल को आप थोड़े से नारियल के तेल यानी कोकोनट ऑयल में मिक्स करके लगाएंगे तो वहाँ जो ड्राइनेस हो गई या घाव बन गए हैं वो जल्दी से जल्दी भर जाएंगे।
और नहाते वक्त गुनगुने पानी में बैठ करके आपको सिकाई करना है। बैठ जाइए और 15 मिनट तक सिकाई करिए। ये टिप्स अगर आप फॉलो करेंगे तो बिना किसी दवाई के आपके मल द्वार में होने वाला दर्द, जलन, कटन, चुभन, पाइल्स, बवासीर, ये सभी समस्याएं एकदम दूर हो जाएंगी और आप आराम से ये winter में अपने फेवरेट फूड्स को एंजॉय कर पाएंगे और बिना किसी दर्द के एक बढ़िया सी ज़िंदगी जी पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारियाँ पसंद आई हो और हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं इसी तरह की और सारी जानकारी पाने के लिए, तो Shree Homoeo चैनल को कर ले सब्सक्राइब, बेल आइकॉन टैप, क्योंकि मैं ऐसे नॉलेजेबल वीडियोस शेयर करती रहती हूँ। और कोई आपका डाउट हो तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में या मेरे लाइव सेशन में आके पूछ सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, क्योंकि ये पाइल्स की समस्या, कब्ज की समस्या या आप एनल फिशर बोल लीजिए, इसकी समस्या इस मौसम में बहुत ज़्यादा लोगों को होता है। और कई बार चूँकि ऐसी बीमारियां कि लोग इसमें शर्माते हैं और नहीं बता पाते हैं, तो आप अगर शेयर करेंगे तो हो सकता है उनके लिए बेनिफिशियल हो और बहुत ही आराम से ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं जिन्हें आप खुद से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते इसी तरह के अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।